पशुपालक साथियों पशुपालक साथियों, मैं आज आपको बताऊंगा दूध बढ़ाने वाला दलिया। दूध बढ़ाने वाला क्या बताऊंगा? दलिया। ठीक दोस्तों, यहाँ मैं लिखता हूँ दलिया। आपके पास गाय होगा पशुपालक भाइयों, भैंस भी होगी, आपके पास बकरी भी होगा, यानी गाय भैंस बकरी आपके पास अवेलेबल है, उपलब्ध है। आपको गाय का भैंस का दूध बढ़ाना है तो आप अपने घरेलू चीज़ों से आप अपने गाय भैंस का दूध बढ़ा सकते हो। तो घर का राशन की हम बात करते हैं, आपको क्या क्या सामग्री लेनी है। पहले पशु आपको गेहूं लेना है पशुपालक। गेहूं आपको पता हो हर घर में गेहूं उपलब्ध होता है पशुपालक भाइयों। गेहूं आपको कितना लेना है? पंद्रह के जी आपको गेहूं लेना है पशुपालक भाइयों। गेहूं की मात्रा कितनी? पंद्रह के जी लेनी है। दूसरे पशुपालक आपको लेना है क्या? सोयाबीन। सोयाबीन सोयाबीन कितना लेना है पशुपालक भाइयों? पाँच के जी के आसपास आपको सोयाबीन लेना है। ठीक पशुपालक भाइयों। और आपको लेना है मेथी। मेथी दाना कितना लेना है पशुपालक भाइयों? मेथी दाना आपको लेना है एक के जी मेथी दाना आपको लेना है पशुपालक भाइयों। चौथा पशुपालक आपको लेना है गुड़। गुड़ कितना लेना है? दो के जी आपको लेना है गुड़। इसमें एक दो राशन और ऐड करना है नमक। नमक आपको लेना है कितना पशुपालक भाइयों? पाँच सौ ग्राम नमक आपको लेना है। उसके बाद पशु मीठा सोडा। आपको मीठा सोडा आपको पता होगा कि मीठा सोडा हमें क्यों देना है, मैं आपको बात बताता हूँ। मीठा सोडा कितना आपको लेना पशुपालक, कम से कम इसे ढाई सौ ग्राम, सॉरी ढाई सौ ग्राम बोलो, सौ से डेढ़ सौ ग्राम आप इसमें मीठा सोडा डालें, यानी सौ ग्राम से डेढ़ सौ ग्राम आप इसमें मीठा सोडा आप डाल सकते हैं पशुपालक भाइयों। देखिए पशुपालक साथियों, मैं आपको बताना चाहता हूँ क्या क्या हमें सामग्री लेना। अब बात करते हैं किस तरह से हमें बनाना है। अगर पशुपालक आप इस चैनल पहले विजिट करते हो प्यार से लाइक अभी करते चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें। पशुपालक साथियों देखिए, गेहूँ आपको लेना है, आपके घर में सोयाबीन भी आपके घर में होगा, मेथी दाना आपको बाहर से खरीदना होगा, ठीक दोस्तों, और आपको गुड़। आप गेहूं को और सोयाबीन को अच्छे तरीके से आप कोशिश करें पहले इसको अच्छे तरीके से जो आटा की चिक्की होती है वहाँ पर आप इसको दलिया बनवा लें। जब ये दलिया बन जाए पशुपालक भाइयों, आप इसको क्या करें, उसमें मेथी कभी डाल दें तो दलिया उसका भी तैयार हो जाए, कोई दिक्कत नहीं, इसको आप दलिया बना सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं कि आप गेहूं भी ले लो, सोयाबीन भी ले लो, मेथी ले लो, इन तीनों का आप अच्छे तरीके से जाके किसी आटा चक्की की दुकान पर डाल दोगे, उसको ये दलिया आराम से इजी तैयार कर दो दोस्तों। उसके बाद क्या करना है, आपको ये सब सारा सामान तैयार हो तो आपके नमक आपको अलग ही रखना है, मीठा सोडा भी आपको अलग अलग रखना है, गुड़ भी आपको अलग ही रखना है, ये दोनों मिक्स नहीं करने तीन चीज़ आपको। अब बात कर दीजिए आपके पास राशन पूरा तैयार हो गया। अब बात करते हैं मात्र 500 ग्राम, 500 ग्राम आपको गेहूं का दलिया जो मैंने आपको बताया था, सोयाबीन का दलिया बताया था आपको और मेथी बताया था। गेहूं मैं लिख देता हूं ताकि आप भूल ना जाओ, गेहूं, मेथी, सोयाबीन, ठीक दोस्तों, ये तीनों का जो आपने दलिया बनाया था उसमें से आपको 500 ग्राम लेना है, यानी कि कितना लेना है, 500 ग्राम आपको लेना है। उसके बाद पशुपालन इसमें क्या करना है, आपको नमक, नमक कितना 20 ग्राम आपको इसमें डाल देना है पशुपालक भाई। उसके बाद मीठा सोडा, मीठा सोडा कितना डालना है पशुपालक भाइयों, मीठा सोडा 50 ग्राम के आसपास आप डाल सकते हैं। उसमें गुड़, गुड़ कितना डालना आपको, 150 ग्राम से 200 ग्राम तक आप गुड़ डाल सकते हैं। अब क्या करें पशु, देखिए आप जो फीड दे रहे हो अपने पशु को, जो बांडा आप उसमें दे, जैसे बांडा अगर पाँच के जी आप उसको पहले से फीड दे रहे हो, तो आप कोशिश करो पीछे में से एक के जी आप फीड कम कर दें, उसको चार के जी बांडा दें, उसमें आप ये मिक्स कर दें, आपका पूरा पाँच के जी का तैयार हो गया दोस्तों। अब देखिए पशु वाला बात होता है कि आप अगर इसको दोगे, आपके पशु नई ब्याह पे है, दस दिन ब्याह उसको ये नहीं देना है, जो दस दिन आपके पशु ने बच्चा दे उसको ये बिल्कुल भी चीज़ नहीं देना दोस्तों। आप जानते हो कि गेहूं में कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है दोस्तों। सोयाबीन आप जानते हो जो कि तेल के लिए बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। मेथी आपको पता है कि मेथी जो है हमारे पशु को कैल्शियम बहुत भरपूर मात्रा में पर्याप्त देता है दोस्तों। अगर आप चाहते हो पशु इसमें एक और चीज़ ऐड कर सकते हो, आपके पास अगर हल्दी है तो हल्दी आप 10 से 15 ग्राम आप इसमें हल्दी भी दे सकते हैं, क्योंकि बड़ी का एंटीबायोटिक है दोस्तों। सर्दी का मौसम चल रहा है और आपके पशु का दूध भी बढ़ाना है तो आप इसमें हल्दी भी ऐड कर सकते हो। और एक चीज़ पशु पालक देखिए, जिस पशु का ग्रोथ ज़्यादा नहीं बढ़ पा रहा है आप उसको दे सकते हैं। या अगर आपकी पशु गाभन है, यानी कि अगर आपकी पशु प्रेग्नेंट है, कितने महीने की, सात महीने की अगर प्रेग्नेंट है मान लिया जाए आठ महीने की या फिर नौ महीने की है, तो आप क्या करें, अगर दस दिन या पंद्रह, दस से पंद्रह दिन बचा हुआ है तो भी आप दे सकते हैं। लेकिन अगर इससे बच्चा दे दिया तो आप दस से पंद्रह दिन तक, दस से पंद्रह दिन बिल्कुल भी इसको ना दें, बिल्कुल भी ना देना है। यानी कि अगर पंद्रह दिन ब्याह हो गया आप इसको बिल्कुल भी नहीं दें। अगर आपके पशु छोटी कटरा है या कटरी है तो आप क्या करें, उसको आप दे सकते हैं दोस्तों। कितना, आप उसको प्रतिदिन कम से कम 250 ग्राम का आप बांडा पूरा बना के आप 250 ग्राम के हिसाब से आप अपना देना शुरू कर सकते हैं। इससे क्या होगा, आपकी जो पशु का जो कटरा कटरी है उसका ग्रोथ अच्छा देखने को आपको मिल जाएगा। तो गाय को भी आपको देना है कितना, 500 ग्राम ही आपको देना है दोस्तों। और भैंस को कितना देना है, भैंस को भी 500 ग्राम दे सकते हो दोस्तों। अगर आपकी पशु ज़्यादा दूध दे रही है, अगर वो 20 लीटर से ऊपर दूध दे रही है दोस्तों, तो आप उसको 700 ग्राम भी दे सकते हो दोस्तों, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। लेकिन 15 लीटर आपके पशु दूध दे रही है तो आपको उसको 500 ग्राम ही देना है दोस्तों। आप देखोगे आपके पशु का दूध जो है वो पिछले ब्यात के मुकाबले जैसे वो दूध दे रही है, आप अपने पशु का दूध देखोगे आपके पशु का दूध बढ़ चुका है बहुत ज़बरदस्त तरीके से। तो आप इस तरीके से आप अपने पशु का दूध बढ़ा सकते हो पशुपालक भाइयों। तो यानी कि आप समझ गए गाय को कितना देना है, गाय को 500 ग्राम देना है। अगर आपकी गाय अगर पंद्रह बीस से 25 लीटर दूध दे रही है अगर, आप उसको 700 ग्राम तक भी दे सकते हो, या फिर आपके पशु 30 लीटर दूध देती है आप उसको 1 केजी तक आप इस फीड को दे सकते हो। आप बात करते हैं सर जी देना कितने, तो आप इस फॉर्मूले जैसे देना स्टार्ट करोगे, आज अगर आपने खिलाया है, अगर आज आपने खिला दिया तो सुबह सुबह आप जब दूध निकालने बैठोगे आपके पशु का दूध हंड्रेड परसेंट मेरी गारंटी है बढ़ चुकी होगी दोस्तों। ये बिल्कुल देसी तरीका है, अपने पशु का दूध बढ़ा सकते हो। अब बात करते हैं जी गाय का भी मैंने बता दिया, भैंस का भी बता दिया, यानी कि गाय का भी आपको ओके हो गया, भैंस का भी ओके हो गया जी। अब बात करते हैं बकरी पे। बकरी को जैसे आप जानते हो बकरी एक बार में तीन तीन बच्चे देती है, मेमना देती है दोस्तों, तो उसको भी दूध का कमी होता है। तो आप बकरी को कम से कम 200 ग्राम की मात्रा में दोस्तों दलिया लें, 200 ग्राम दलिया लें जो मैंने आपको बताया, उसमें आप पाँच से सॉरी पाँच से दस ग्राम, ठीक दोस्तों, नमक देना आपको, मीठा सोडा मैं लिख देता हूँ यहाँ पे मीठा सोडा, और आपको देना है गुड़। गुड़ कितना, 50 ग्राम।
आप इसको अच्छे से बना लें, पका लें, अच्छे से मिक्स कर लें बांडे को और आप अपनी बकरी को खिला दें। आपकी बकरी जो दूध दे रही है वो ज़बरदस्त दूध देना शुरू कर देगी। अगर आप अपने बकरे को यही चीज़ अगर आप दे रहे हो दोस्तों तो आप देखोगे आपके बकरे का भी बॉडी वेट जल्दी बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। आप चाहो तो इसमें 10 ग्राम हल्दी की मात्रा भी आप दे सकते हो, कोई दिक्कत इसमें नहीं है, आप हल्दी की मात्रा भी इसमें दे सकते हो। तो ये तरीके से आप अपने पशु का दूध बढ़ा सकते हो। दूध बढ़ाने का जो दलिया है, इस तरीके से हम एक दलिया बना सकते हैं, दलिया तैयार कर सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको जो भी मैं दलिया आपको बताया हूँ, ठीक दोस्तों, जितने मैंने आपको दलिया बताया वो दलिया को आप कोशिश करें आप अपने आंखों के सामने से पिसवाएं दोस्तों। उसमें देखें एक चीज़ नोटिस करें, अगर आप उसमें हल्दी दे देते हो, हल्दी अगर आपने दे दिया उसमें, कम से कम हल्दी अगर 200 ग्राम अगर आपने हल्दी दे दिया दोस्तों ये फॉर्मूले में, तो आपको हल्दी क्या करे, आपके पशु का एंटीबायोटिक तैयार हो जाए दोस्तों। आपके पशु का यूट्रस यानी बच्चेदानी की जो सफाई है वो बिल्कुल नेचुरल तरीके से हो जाएगा दोस्तों, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। बच्चेदानी की सफाई इसमें पूरा यूट्रस उसका क्लीन हो जाएगा। जहाँ तक अपने पशु को देखोगे आपके पशु टाइम से रिपीट जो करे वो रिपीट होना बंद हो जाएगा दोस्तों, और आपके पशु अच्छा खासा दूध देने लगे दोस्तों। तो ये तरीका से हम बढ़ा सकते हैं, अपने पशु का दूध बढ़ा सकते हैं। कटरे कटरी बछड़ा बछड़ी को भी हम तैयार कर सकते हैं, या फिर आप अपने बकरी को भी ये फॉर्मूला सब तैयार कर सकते हैं। अब बात करते हैं देना कितने दिनों तक है। आप कम से कम आप एक सप्ताह यानी सात दिन में आपको सात दिन आप दो, सात दिन दो आप, उसके बाद आप देखना उसका रिजल्ट। आप अपने पशु का रिजल्ट सात दिन के बाद देख सकते हो। सात दिन के अंदर अंदर आपको देखने को रिजल्ट मिल जाएगा दोस्तों। सात दिन के अंदर अंदर मैं लिख तो सात दिन के अंदर अंदर आपको देखने को इसका रिजल्ट मिल जाएगा। आपके पशु अच्छा दूध पे आ जाएगा, अच्छा पिक पे आ जाएगी और आपको अच्छा बॉडी वेट देखने को मिल जाएगा। जो आपके पशु गाय या भैंस जो दूध कम दे रही है, आप उसके ऊपर अप्लाई कर सकते हो, भैंस के ऊपर अप्लाई कर सकते हो, बकरी के ऊपर अप्लाई कर सकते हो। अगर आपके पास कटरा है, कटरी है जिसका बॉडी वेट कम है, आप उसके ऊपर अप्लाई कर सकते हो। अगर वही चीज़ दोस्तों अगर मैं बताऊँ, जो आपके पशु दूध कम दे रही है, चारा वारा कम खा रही है, मान लो कुछ भी बीमारी उसके साथ है, तो कीड़े मारने की दवाई आप पहले दे दें। कीड़े की दवाई आप जरूर दे दिया करें दोस्तों। कोई सा भी कीड़े की दवाई जो कंपनी आपके पास नज़दीक स्टोर में, वहाँ से आप कीड़े की दवाई ले लें, आप इसको देके उसके बाद इस फॉर्मूले को भी चालू कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर चाहते हो इससे पहले अगर आप मेरे वीडियो को आज देख रहे हो तो आज भी आप इसको चालू कर सकते हो। अगर आप इस चैनल पहले बार पशुपालक हुआ है तो एक प्यार लाइक अभी इसके सब्सक्राइब जरूर कर ले। इस चैनल के माध्यम से आपको महत्वपूर्ण जानकारी मिलती मिलती रहेगी दोस्तों। इस इस वीडियो को आप उन किसान तक जरूर शेयर करें जिनके गाय भैंस दूध कम दे रही है, कम मात्रा में दूध, उन तक इस वीडियो को जरूर शेयर करें। तो धन्यवाद पशुपालक साथियों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप मुझे।